Hello everyone, welcome to our channel. This is Praveen here. आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं, लेटेस्ट अपडेट ये हिमाचल प्रदेश से जुड़ी हुई है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़ी हुई इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपके लिए देने वाले हैं। हिमाचल प्रदेश में जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, स्पेशली क्लास थ्री की यहाँ पे बात की गई है, वहाँ पे क्या कुछ चेंजेस लाने की एक रिपोर्ट पेश हुई है और इस रिपोर्ट के बारे में जानेंगे कि ये रिपोर्ट है क्या और किस तरह से क्या इन्फॉर्मेशन आपके लिए उपयोगी है इस रिपोर्ट से। इन सभी के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। वीडियो को शुरू से लेके एंड तक ज़रूर देखिएगा, जो कि हर एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यहाँ पे CET एग्जाम पैटर्न के बारे में बात की गई है, परीक्षाओं के लिए नए नियमों की बात की गई है, सीबीटी एग्जाम पैटर्न की बात है और एग्जाम की वैलिडिटी क्या होगी इसके बारे में भी चर्चा करेंगे और जो रिपोर्ट सबमिट की गई है उसके बारे में भी बात करेंगे। ये जो चीज़ है आपके लिए, जो इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है, इसमें tenth, plus two, graduate, post graduate सभी के लिए नियम लागू होने वाले हैं। क्या ये नियम है, क्या ये रिपोर्ट है, क्या ये एग्जाम है, सीबीटी, एवरीथिंग हम इसमें आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। फर्स्ट ऑफ ऑल, अब ये जो नया एग्जाम पैटर्न की बात की जा रही है, इसे बोला जा रहा है CET। CET का मतलब है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, यानी ये एग्ज़ाम सभी के लिए एक जैसा होगा, कॉमन रहेगा। और इस एग्ज़ाम को पास करना बहुत ही आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि एलिजिबिलिटी आपकी डिसाइड करेगा। जिस तरह से पहले टेट एग्ज़ाम देते हैं ना कमीशन से पहले, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, उसी तरह से हर तरह की परीक्षा के लिए ये एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है वो इस रिपोर्ट के माध्यम से रखा गया है। ये रिपोर्ट जब सबमिट की गई है तो ये बातें निकल के आ रही हैं कि जो ये कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा ये अब ओ एम आर शीट पे नहीं लिया जाएगा। इस एग्ज़ाम को कम्प्लीटली कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट बनाया जा रहा है और इस टेस्ट के माध्यम से O M R sheet paper use नहीं होगा। ये मुद्दा इसलिए इन्होंने रेज करा है इस रिपोर्ट में कि पेपर लीक के मामले को जो है वो यहाँ से निकाला जा सके। जिस तरह के हम मामले देखते हैं कि हिमाचल में आए दिन हम खबरें पढ़ते हैं कि पेपर लीक हो गया, तो उसके लिए जो है शानन जी ने ऐसा कहा कि सीबीटी इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। जैसे कि हम देखते हैं सेंट्रल लेवल के बहुत सारे ऐसे एग्जाम होते हैं जो सीबीटी बेस्ड होते हैं, तो वो भी लीक होते हैं। ऐसा नहीं है कि ये कम्प्लीटली हमारे पास एक ऐसी टेक्निक है जिससे हम पेपर लीक के मामले को रोका जा सकता है, लेकिन ऐसा जिन्होंने रिपोर्ट बनाई है उनका मानना ये है। अब इस टेस्ट में क्या क्या चीज़ें होंगी, ये टेस्ट टेंथ प्लस टू ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, सभी के लिए ये कॉमन रहने वाला है, सभी के लिए एक जैसा सिलेबस होगा। अगर बात करें हम सिलेबस की, तो अभी तक कोई भी निर्धारित सिलेबस इसके लिए नहीं दिया गया है, लेकिन जब ये रिपोर्ट पेश की जा रही थी, रिपोर्ट के कुछ पॉइंट्स एक्सप्लेन किए जा रहे थे, तो पाँच यहाँ पे पॉइंट के बारे में बात की गई है। पाँच ऐसे मेजर क्राइटेरिया बताए गए हैं जहाँ से एग्जाम पैटर्न आएगा, जो कि उन्होंने मेंशन किया हुआ है अपनी रिपोर्ट में। वो क्या क्या चीज़ें हैं, रीजनिंग को दो भागों में बांटा गया है। रीजनिंग के क्वेश्चन एक जो है इन्होंने बात करी जो लॉजिकल रीजनिंग की। एक लॉजिकल रीजनिंग, दूसरा क्वालिटेटिव रीजनिंग के बारे में भी इन्होंने बात करी है। क्वालिटेटिव रीजनिंग आप ये नोट कर सकते हैं। इसके बाद दो पॉइंट मैंने आपको बता दिए। तीसरा पॉइंट जो था उन्होंने लैंग्वेज की नॉलेज, यानी इसमें हिंदी और इंग्लिश आपको देखने को मिल सकते हैं। और इन्होंने हिमाचल प्रदेश की जो जनरल नॉलेज है उसके बारे में बात की है। साथ में इन्होंने जीके, जनरल जीके, जिसमें कि आपके इंडिया, वर्ल्ड और करंट अफेयर इंक्लूड हो सकते हैं। तो ये पांच क्राइटेरिया इन्होंने बताए हैं, पांच एरियाज कि जहां से एग्जाम देखने को मिलेगा। इसके बाद इन्होंने जो ये रिपोर्ट दी है, अभी इनकी ये फर्स्ट रिपोर्ट सबमिट हुई है, इस रिपोर्ट पे भी बहुत सारी एनालिसिस होगी और उसके बाद इस पे मोहर लगेगी। अभी अभी रिपोर्ट के अंदर जो जो पॉइंट है वो हम समझ रहे हैं, क्योंकि आ, हो सकता है कुछ एक चेंजेस इसमें हमें देखने को मिले। पूरी की पूरी रिपोर्ट तो बदली नहीं जा सकती, लेकिन कुछ चेंजेस हम ऐसा मान सकते हैं कि वो चेंज हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। तो जैसे आपने, मैं टेट एग्ज़ाम का एक आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो इसमें पहले जैसे सात साल एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता था, सात साल तक वैलिड होता था टेस्ट, उसके बाद आपको दोबारा देना पड़ेगा। अब तो ये लाइफ टाइम हो चुका है टेट। उसी तरह से जो आपका कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट रहेगा, इस रिपोर्ट में तीन वर्ष इसका जो है वो वैलिडिटी पीरियड दिया गया है, तीन साल तक। यानी कि अगर आप इस वर्ष एग्ज़ाम देते हैं कोई सीबीटी क्वालिफाई होने के बाद और वो नहीं क्वालिफाई होता है, अगले साल भी नहीं होता है, उससे अगले साल भी नहीं होता है, तो जब आपका फोर्थ ईयर लग जाएगा तो आपको फिर से दोबारा से कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट देना पड़ेगा। चाहे आपके, आपने दूसरे कोई एग्ज़ाम भर रखे हों तो फिर वो आपके कोई मान्यता नहीं रखेंगे। तो एक ये भी तीन साल का मुद्दा ये हो सकता है चेंज, इसमें ईयर घटाए बढ़ाए जा सकते हैं। अभी तक फाइनल, मैंने आपको पहले भी बोला कि फाइनल रिपोर्ट जो है जिस पे मोहर गवर्नमेंट की तरफ से लगेगी वो अभी नहीं है। और ये टेस्ट जो है हर स्तर के लिए सामान्य रहने वाला है। और इस रिपोर्ट को जो है जब पेश किया था इन्होंने, तो इन्होंने बताया कि अगले डेढ़ महीने तक, ठीक है, या फिर दो महीने तक जो है ये रिपोर्ट की फाइनल जो डिटेल है वो हमारे पास आ जाएगी और उसके बाद जो है एग्ज़ाम पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी। अभी तक जो जैसे बहुत सारे विद्यार्थी वेट कर रहे हैं कि कब पोस्ट निकले किसी भी कैटेगरी को लेके, और चाहे वो टीचिंग कैटेगरी है, क्लरिकल है या patwari exam है, जो कोई भी एग्ज़ाम है उसकी पोस्ट कब आए। तो इन्होंने लगभग रिपोर्ट के अंदर जो है रिपोर्ट को फाइनल जो मोहर लग जाएगी उसका अनुमान जो है डेढ़ दो महीने का दिया हुआ है। तो लेकिन आपको पता है कि हिमाचल में ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें इस समय चल रही हैं, तो दो महीने या फिर हम मान भी सकते हैं तीन चार महीने अभी इस चीज़ को लग सकते हैं। अभी तक कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। जिस तरह के हालात, जिस तरह के स्ट्रिक्ट हम बोल सकते हैं कि एक शेड्यूल इनका रह रहा है हिमाचल प्रदेश के सरकार का, तो इस वजह से हो सकता है ये चीज़ें डिले भी हो जाए। अब इसके बाद हम बात करते हैं तैयारी की। तो देखिए, तैयारी करना किसी भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। आपको पहले से ही सिलेबस पता हो तो यहाँ पे मैंने आपको जो पांच एरियाज बताए उन पे आप थोड़ा काम करना शुरू कर दो, क्योंकि चाहे ये रिपोर्ट आए ना आए, इस पे मोहर लगे या ना लगे, आपको पता है लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश पे आपको काम करना ही करना है। हर एक एग्जाम में पूछी जाने वाली चीज़ है। एच पी जी के आपको पढ़ना ही पढ़ना है, इंडियन जी के आपको पढ़ना ही पढ़ना है, ओवरऑल जो जी के हम बोल सकते हैं वो आपको पढ़ना ही है, करंट अफेयर पढ़ना ही है। तो उन्हीं से जुड़ी हुई चीज़ें आपकी हैं। अगर कोई भी जो एस्पिरेंट है वो तैयारी कर रहा है, मानो किसी भी एग्जाम की, कोई क्लरिकल की तैयारी कर रहा है, तो ये चीज़ें उसको अपनी जो है वो स्ट्रॉन्ग करनी ही पड़ेंगी। और ये इतना डिफिकल्ट भी नहीं है। अगर आप ऐसा सोचें कि अगर ये रिपोर्ट पूरी लागू हो भी जाती है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए, जो एक अच्छी तैयारी कर रहा होता है अभ्यर्थी, मान लो वो क्लरिकल की, क्लर्क की या कोई दूसरा जो I T, कोई भी एग्ज़ाम होता है उसकी तैयारी कर रहा है, तो ये एलिजिबिलिटी है। इसमें अगर मान लीजिए हंड्रेड प्रश्न पूछे जा रहे हैं, एलिजिबिलिटी ऐसे रखेंगे कि आपको साठ प्रतिशत या सत्तर प्रतिशत आने चाहिए, तो वो एक अभ्यर्थी जो अच्छी तैयारी कर रहा है वो आराम से लेके आ सकता है। ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे होगा, तो इसमें चिंता वाला विषय कोई नहीं है। जो अच्छी तैयारी कर रहा है वो यहीं पे जो है वो <clears throat> उसका कॉन्फिडेंस भी एक तरह से बिल्ड हो जाएगा और उसे कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। और बाकी अभ्यर्थी जो जिनकी तैयारी नहीं भी है वो यहाँ पे जो है एक तरह से होता है ना कि वो पीछे रह जाएंगे और वो अब कंपटीशन अगले लेवल के लिए उन पे उनके पास कम हो जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे मैं दूसरी चीज़ ये भी कहना चाहूँगी कि सरकार का अगर इस पे मोहर लग गई तो जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है ये एक पैसा कमाने का अच्छा खासा जो ज़रिया है वो भी बन जाएगा, क्योंकि एलिजिबिलिटी के लिए हर साल ये टेस्ट जो है वो हर साल निकलेगा, ऐसा भी इस रिपोर्ट में कहा गया है कि आप इसको हर साल भर सकते हैं। तो एलिजिबिलिटी के लिए हर साल कितने मानो कितने अभ्यर्थी इसको पढ़ेंगे, क्योंकि उसको ये पता चल जाएगा कि अगर मैं टेंथ पास हूँ, प्लस टू पास हूँ, तो मुझे ये पहले करना ही पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं एक बड़े एग्ज़ाम को भरने से पहले जब ये छोटा एग्ज़ाम आपके सामने है तो इसके लिए भी सरकार को कितना जो है मुनाफा होने वाला है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक स्ट्रेटजी मैं कह सकती हूँ कि हो सकती है। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। अब हम वेट करते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो हमें सरकार की तरफ से मिलता है, उसी के अंदर सारी चीज़ें एक्सप्लेन की जाएंगी। बाकी थोड़ी सी जो मेन मेन पॉइंट्स यहाँ पे बताए हैं उनको अपने माइंड में सेट कर लीजिए और उसी तरह से अपनी तैयारी शुरू कीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हिमाचल प्रदेश से जुड़ी हुई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की सीरीज़ के लिए हमारे चैनल पे आपको मटेरियल मिल जाएगा, आप लोग विजिट कर सकते हैं डिफरेंट प्लेलिस्ट में। Thank you so much for watching. Have a nice time and take care.